नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Exam Mail पर। और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं फिर से हिंदी पेपर के एक नए मॉडल को, ठीक, जिसका जो है कोड है 801 ए बी, ठीक। इससे पहले जो हमने डिस्कस किया था वो था हिंदी 801 ए सी, और इस वीडियो में हम एक फिर एक नए मॉडल पेपर को डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और जितने भी मैं आंसर डिस्कस करूंगा आप जरूर बताएंगे कमेंट करके कि कितनी चीज़ें आपकी जो है बिल्कुल सही हुई हैं। तो बिना देर किए आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और सबसे पहले अगर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपके स्क्रीन पर 801 ए बी का जो मॉडल पेपर है वो आपके सामने यहाँ पर खुला हुआ है। तो देखिए यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। समय आपको अच्छे से पता है, तीन घंटे पंद्रह मिनट का है, पूर्णांक सत्तर का है। ये सब चीज़ें डिस्कस करने वाली नहीं है, सीधे क्वेश्चन नंबर वन से डिस्कस करते हैं। तो वन का जो क है उसमें है निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान करके लिखिए। तो दोस्तों आइए चारों को एक बार अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं, फिर आपको पता चल जाएगा कौन सा कथन सही है। तो दोस्तों बात करें प्रेमचंद जो है वो का, आ, एक महाकवि के रूप में प्रसिद्ध है। तो ये जो कथन है वो बिल्कुल गलत है, ये कोई महाकवि नहीं है, इनको कहानी सम्राट कहा जाता है। तो पहला कथन जो है वो आपका गलत होता है। दूसरा कथन, गुनाहों का देवता उपन्यास के लेखक डॉक्टर धर्मवीर भारती हैं, तो ये कथन बिल्कुल सही है। गुनाहों के देवता के जो राइटर हैं वो डॉक्टर धर्मवीर भारती हैं, ये आपका सही है। साथ ही साथ तीसरा भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं, ममता के लेखक रामधारी सिंह दिनकर हैं। दोस्तों ऐसा नहीं है, ममता के जो लेखक हैं वो जयशंकर प्रसाद हैं। और साथ ही साथ जो लास्ट वाला है मित्रता, रामचंद्र शुक्ल की प्रसिद्ध कहानी है, कहानी संग्रह है। तो ये क्वेश्चन भी सही माना जा सकता है कि नहीं, इसी पर हमें डिस्कस करना है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन बिल्कुल गलत है, ठीक ना। चौथा ऑप्शन बिल्कुल गलत है आपका। मैं समझ आ, समझ सकता हूं कि आप थोड़ा सा कंफ्यूज हुए होंगे अगर आपने इसको हल किया होगा तो। देखिए यहाँ दिया हुआ है मित्रता रामचंद्र शुक्ल का प्रसिद्ध कहानी संग्रह है। पहली बात तो आपको ये समझना है कि रामचंद्र शुक्ल ने निश्चित रूप से मित्रता लिखा हुआ है, लेकिन वो कोई कहानी संग्रह नहीं बल्कि क्या है, वो निबंध है। और यहाँ पर लिखा हुआ है क्या, कहानी। तो दोस्तों ये कहानी थोड़ी है, क्या है, एक निबंध है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको घुमाने की कोशिश की गई है। I hope कि आपने बिल्कुल सही उत्तर दिया होगा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन टू, यानी गुनाहों का देवता उपन्यास के लेखक डॉक्टर धर्मवीर भारती। आइए डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर ख को। यहाँ जो ख दिया हुआ है, निम्नलिखित कृतियों में से किसी एक लेखक का नाम लिखिए। सेवा सदन है, चंद्रगुप्त है, बर्फ की गुड़िया है और अतीत के चलचित्र है। तो मैं एक एक रचना के रचनाकार को जो है वो डिस्कस कर देता हूं, फिर आप अच्छे से समझ पाएंगे कि आपने सही उत्तर दिया है कि नहीं।
तो जो सेवा सदन है इसके राइटर जो है मुंशी प्रेमचंद हैं। आप कलम और कॉपी लेकर के बैठिए और चीज़ों को नोट करते रहिए, ठीक। तो सेवा सदन जो है वो मुंशी प्रेमचंद का है। चंद्रगुप्त की अगर बात करें तो ये जयशंकर प्रसाद का है। बर्फ की गुड़िया इसके राइटर हैं जयप्रकाश भारती। और जो सबसे लास्ट में अतीत के चलचित्र हैं वो महादेवी वर्मा का एक रेखा चित्र है, ठीक ना। तो इसके राइटर हैं महादेवी वर्मा, ठीक। अब क्वेश्चन नंबर गौ को डिस्कस जरा करते हैं। यहाँ दिया हुआ है कलम का सिपाही में किस साहित्यकार का जीवन परिचय। बहुत ज्यादा प्रसिद्ध क्वेश्चन, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, बार बार ये चीजें रिपीट होती हैं। तो कलम का सिपाही जो है वो मुंशी प्रेमचंद का जीवन परिचय है। और एक इंटरेस्टिंग सी चीज मैं आपको बता दूं, शायद आप ये फैक्ट जानते होंगे और जो नहीं जानते हैं वो जरूर जान जाएंगे इस वीडियो में। तो जो कलम के सिपाही के जो रचनाकार हैं, जो लेखक हैं, वो कोई और नहीं बल्कि अमृत राय हैं। और ये चीज आपको जाननी चाहिए कि जो अमृत राय हैं वो मुंशी प्रेमचंद के सुपुत्र हैं, ठीक ना। तो इन्होंने ही अपने पिता के बारे में कलम के सिपाही नामक एक रचना की है जो कि मुंशी प्रेमचंद का जीवन परिचय है, ठीक ना। I hope कि यह फैक्ट आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि अमृत राय जो है वो मुंशी प्रेमचंद के सुपुत्र हैं। अगर क्वेश्चन नंबर घ डिस्कस करें तो दिया है किसी एक एकांकी लेखक का नाम लिखिए। एकांकी लेखकों में जो बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हैं उनमें जयशंकर प्रसाद और डॉक्टर रामकुमार वर्मा है, तो दोनों में से किसी एक का ही नाम लिखना था। तो I hope कि ये क्वेश्चन आपने किया होगा। अब बात करते हैं अंग की, तो यहाँ दिया है आवारा मसीहा के रचनाकार। दोस्तों बहुत ज्यादा प्रसिद्ध क्वेश्चन है, आवारा मसीहा के जो रचनाकार हैं वो विष्णु प्रभाकर हैं। ये चीजें आपने कई बार पढ़ी होंगी, ठीक ना। सभी किताबों में, विद्या क्वेश्चन में या फिर अवतार जो भी आप जिससे भी आप पढ़े हुए हैं उन सभी में चीजें दी हुई हैं। क्वेश्चन नंबर टू का जो क है वो छायावाद की दो प्रमुख विशेषताएं। दोस्तों छायावाद की बहुत ज्यादा विशेषताएं हैं, मैं दो अगर बताना चाहूँ तो नारी सौंदर्य हो सकता है, उसका वर्णन काफी ज्यादा हुआ है, साथ ही साथ प्रेम चित्रण, राष्ट्रवाद और रहस्यवाद या प्रकृति चित्रण, ये सभी विशेषताएं किसकी हैं, छायावाद की। आपको केवल दो लिखनी थी, ठीक ना। यहाँ है रीतिकाल के दो प्रमुख प्रवृत्तियों का उल्लेख करिए, वही दो विशेषताएं आपको बतानी है रीतिकाल के, ठीक ना। तो अगर मैं बात करूं रीतिकाल के दो विशेषताओं की, तो सबसे पहली चीज तो यह है कि आचार्यत्व की प्रधानता है, यानी जो वहां पर कवि हुआ करते थे वो कहीं ना कहीं आचार्य हुआ करते थे, तो इस चीज की प्रधानता है। साथ ही साथ श्रृंगार प्रियता है और एक चीज और है इसमें अलंकार प्रियता है, ठीक ना। तो ये तीन काफी प्रमुख विशेषताएं हैं, तो I hope कि आपने ये चीजें जरूर लिखी होंगी। अगर बात करें क्वेश्चन नंबर ग की, तो क्वेश्चन नंबर ग है किसी एक प्रगतिवादी कवि का नाम लिखिए। दोस्तों प्रगतिवादी कवियों में काफी ज्यादा कवि हैं, जैसे अगर बात करूं मैं तो नागार्जुन है, रामविलास शर्मा है, केदारनाथ अग्रवाल हैं। तो इन तीनों में से किसी भी एक का ही आपको नाम लिखना था, तो आप नागार्जुन, रामविलास शर्मा या केदारनाथ अग्रवाल लिख सकते हैं। दोस्तों आप जरूर बताएंगे कि आपकी कितने क्वेश्चन जो है वो सही हो रहे हैं, मैं कमेंट में जरूर देखूंगा। आप इन चीजों का जो है उल्लेख जरूर करेंगे कि, कि आपके कितने क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल सही सही जा रहे हैं, ठीक ना।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड डिस्कस करने की जरूरत नहीं है, मैं इन चीज़ों को डिस्कस नहीं करूंगा, वही क्वेश्चन डिस्कस होंगे जो वन लाइनर होंगे। ये गद्यांश और पद्यांश जो है वो डिस्कस नहीं होंगे। तो साथ ही साथ यहाँ पर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। तो फोर जो है वो पद्यांश है, ये भी डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। अगर बात करें क्वेश्चन नंबर फाइव की तो यहाँ डिस्कस नहीं करना है, बट I hope कि मैं अपना एक थोड़ा सा परिप्रेक्ष्य रखना चाहूँगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने जीवन परिचय में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय लिखा होगा, ठीक ना, या फिर जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय लिखा होगा, क्योंकि ये दोनों काफी ज्यादा आसान है और काफी ज्यादा प्रचलित है, बार बार आप इन चीजों से रूबरू होते रहते हैं, ठीक ना। क्वेश्चन नंबर फाइव के ख में आपने सूरदास का जीवन परिचय लिखा होगा और ये चीजें डिस्कस करने वाली नहीं है, ठीक ना। ये तो आप पर डिपेंड करता है कि आपने कितनी तैयारी की हुई है, तो यहाँ पर मैं इन चीजों को बहुत ज्यादा डिस्कस नहीं करूंगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर बात की जाए तो ये अनुवाद करने के लिए है, आपने अनुवाद किया होगा, इसमें कोई अलग से चर्चा करने की आवश्यकता महसूस नहीं होती है, तो इस क्वेश्चन को भी छोड़ा जाए। क्वेश्चन नंबर सात का जो क है वो कह रहा है कि एक श्लोक लिखिए, तो भाई श्लोक आप निश्चित रूप से लर्न करके गए होंगे, तो इसको भी जो है चर्चा में लाने की आवश्यकता नहीं है। सात के ख में अगर बात करें तो यहाँ पे प्रश्न उत्तर दिए हुए हैं संस्कृत से, तो ये काफी इजी है, आपने निश्चित रूप से इन चीजों को बिल्कुल सही सही किया होगा, इसमें कोई गलत होने के जो है वो चांसेस नहीं है। क्वेश्चन नंबर एट का क, ख और ग, ये तीनों अलग अलग चीजों से परिभाषाएं और उदाहरण पूछे गए थे, तो आपने इस क्वेश्चन को भी किया होगा। जैसे यहाँ था कि करुण अथवा हास्य रस बताइए, उपमा अथवा उत्प्रेक्षा अलंकार बताइए, सोरठा अथवा रोला बताइए। तो ये तीनों चीजें आपने अच्छे से की होंगी, इसको चर्चा करने की जरूरत नहीं है, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। तो जो क्वेश्चन नंबर नाइन है उसके क से डिस्कस करते हैं। तो दिया है निम्नलिखित उपसर्गों में से किन्हीं तीन के मेल से एक एक शब्द बनाइए। उपसर्ग क्या होते हैं भाई, दिए गए जो शब्द है उनके आगे हम लगाते हैं उपसर्ग, ठीक। ऐसे शब्द हैं जो किसी दिए गए शब्दों के आगे लगते हैं। जैसे यहाँ अनु दिया है तो अनुकूलन लिख सकते हैं, परि है तो परिभाषा लिख सकते हैं, अभि है तो अभिराम लिख सकते हैं, अप है तो अपमान लिख सकते हैं, सु है तो सुपुत्र लिख सकते हैं, अधि है तो अधिवक्ता लिख सकते हैं। इसके अलावा बहुत सी चीजें आप जोड़ सकते हैं, तो इनमें गलत होने के कोई चांसेस नहीं है। I hope कि तीन नंबर जो आपने अपनी झोली में डाल लिया होगा, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। साथ ही साथ बात करें क्वेश्चन नंबर नाइन के ख की, तो यहाँ निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रत्ययों का प्रयोग करके एक एक शब्द बनाइए, दो ही का आपको प्रयोग करना है, ठीक ना। तो दो नंबर आपको यहाँ मिलेंगे। तो पन है तो जैसे बचपन हो गया, बालपन हो गया, या फिर आई शब्द आप जोड़ के बना सकते हैं, वट जोड़ के बना सकते हैं, हट जोड़ के बना सकते हैं, ता जोड़ के बना सकते हैं, दो ही बनाना है, कोई भी दो बना लेंगे। जैसे हट है तो घबराहट हो गया, ठीक, या ता है तो अनेकता, एकता, परिपक्वता, चंचलता, बहुत सी चीजें हैं, आप इन चीजों को जोड़ सकते हैं। तो इसमें भी गलत होने के चांसेस नहीं है, तो दो नंबर ही आपके पक्के रहे, ठीक। अब डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर ग।
यह है निम्नलिखित में से किन्हीं दो में समास विग्रह कीजिए तथा समास के नाम लिखिए। ये चीजें थोड़ी समझने वाली हैं और मैं आपको अगर यहाँ पर समझाने का प्रयास करूं तो यहाँ पर सबसे पहला जो देखिए जो दिया हुआ है वो है पाप पुण्य। ये दोनों विलोम है ना, और बीच में जो वियोजक चिन्ह लगा हुआ है इससे पता चलता है ये कौन सा समास है, ये द्वंद्व समास है, ठीक ना, द्वंद्व समास। और यहाँ पर विग्रह की बात करें तो ये होता है पाप और पुण्य। द्वंद्व समास में और शब्द से विग्रह होता है, ठीक ना, तो पाप और पुण्य। नवरत्न और तिरंगा, इन दोनों में आप देख पा रहे हैं कौन सा समास है, द्विगु समास है। कौन सा समास? द्विगु समास, क्योंकि जो द्विगु समास होता है वो क्या बताता है, संख्या। जैसे यहाँ नव और यहाँ क्या है, तिरंगा में तीन बता रहा है, तो नवरत्न और तिरंगा जो है वो दोनों कौन से समास हैं, द्विगु समास है। साथ ही साथ बात करें जलवायु की तो ये है जल और वायु, तो और शब्द क्या है, द्वंद्व समास है। तो यहाँ पर भी कौन सा समास माना जाएगा, द्वंद्व समास। तो I hope की चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। तो पहला और चौथा द्वंद्व समास है, दूसरा और तीसरा ये जो है वो द्विगु समास है, ठीक। बात करें क्वेश्चन नंबर घ की, तो यहाँ है निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के तत्सम रूप लिखे। तत्सम क्या होता है, संस्कृत को जो शुद्ध शब्द होते हैं उसी को हम तत्सम बोलते हैं। और दो ही लिखना है तो कोई आप आसान सा चूज कर लेंगे। कपूत है तो कुपुत्र हो जाएगा, साथ ही साथ जीरन का जो है वो जीर्ण हो जाएगा, दूध जो है वो दुग्ध हो जाएगा, और चरण का जो है वो चरण दिया है तो वो चरण हो जाएगा, ठीक ना, चरण। तो I hope कि ये चीजें आपने की होंगी, ठीक। कुआं का जो है वो कूप होता है, ठीक ना, कूप। तो ये सभी चीजें आपने की होंगी, इनमें से आपको केवल दो सही करना होगा, तो यहाँ गलत होने के चांसेस नहीं है, दो नंबर आपका फिक्स है। अब बात करते हैं अंग की, तो यहाँ दिया हुआ था निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के पर्यायवाची लिखिए। दो ही का लिखना था तो आपने निश्चित रूप से अग्नि लिखा होगा, अग्नि का वही आग, अनल, पावक, ठीक। या किनारा का भी आप लिख सकते हैं, तट होता है या कुल होता है, या पक्षी का लिख सकते हैं, पक्षी तो आसान था, चिड़िया हो सकती है, खग हो सकता है, विहंग हो सकता है, ठीक। तो ये सब चीजें हैं। साथ ही साथ क्वेश्चन नंबर टेन की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर टेन का जो क है वो दिया है निम्नलिखित में से किन्हीं दो में संधि विच्छेद कीजिए और संधि का नाम बताइए। दो ही आपको बताना है, मैं चारों डिस्कस कर देता हूं, आप जो है मिला लीजिएगा कि कौन सा आपका सही है। जैसे प्रत्येक में क्या है, प्रतिधन एक, तो ये कौन सा संधि है, ये है दोस्तों यण संधि। कौन सी संधि यहाँ पे डिस्कस करेंगे हम, यण संधि है ये, ठीक ना। साथ ही साथ बात करें पित्राज्ञा में तो पितृधन आज्ञा, पितृधन आज्ञा, तो ये भी कौन सा संधि है, यण संधि हुआ। यद्यपि में क्या है, यद्यपि में जो है ये भी यहाँ पे कौन सा संधि है, यण संधि होगा यद्यपि। और अगर इसके संधि विच्छेद की बात करें तो ये हो जाएगा यदि धन अपि, यदि धन अपि।
प्रत्युत्तरम में प्रतिधन उत्तरम, और ये कौन सी संधि है दोस्तों? यण संधि है, ठीक। तो चारों में जो संधि है वो बिल्कुल सेम है, एक ही संधि का प्रयोग हुआ है, वो है यण संधि। अगर हम डिस्कस करें 801 एबी मॉडल पेपर की या फिर डिस्कस करें 801 एसी मॉडल पेपर की, तो दोनों में जो आपके संधि जो है वो कौन से हैं? यण है। अब आगे डिस्कस कर लेते हैं ख की। तो जो ख दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर टेन का ख, निम्नलिखित शब्दों के षष्ठी विभक्ति का बहुवचन रूप लिखिए। तो मधु अथवा नदी या फल अथवा मति का आपको लिखना है। तो नदी का या मधु का वही हो जाएगा नदी नाम, या फल का फला नाम हो जाएगा, मधु का मधु नाम हो जाएगा, ठीक ना। यहाँ पर अगर गौ की हम बात करें तो निम्नलिखित में से किसी एक की धातु, लकार, पुरुष तथा वचन का उल्लेख करिए। तो एक एक को आइए डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पठतम। देखिए यहाँ पठतम और ये जो अपठम है ये दोनों सेम धातु हैं, और साथ ही साथ अहसत और हसाम जो है वो सेम धातु के हैं। तो पहले हम डिस्कस करेंगे धातु, फिर डिस्कस करेंगे लकार, फिर पुरुष और फिर वचन। तो सबसे पहले पठतम में, पठतम में कौन सा धातु है? तो पठतम में धातु है पठ, लकार है लोट, पुरुष है मध्यम और वचन है द्विवचन, ठीक। अगर बात करें अहसत की, तो अहसत में धातु है हस, लकार है लंग, पुरुष है प्रथम पुरुष और वचन है एक वचन। अगर आप बात करें अपठम की, तो अपठम में जो है वो धातु है पठ, लकार है लंग, पुरुष है उत्तम और वचन है एक वचन। साथ ही साथ हसाम की बात करें तो हसाम में जो है वो हस धातु है, लट लकार है, उत्तम पुरुष है और एक वचन है। आई होप कि ये चीजें आपको समझ में आई होंगी। आप जरूर बताइएगा कि इसमें से कौन सा आपने सही किया हुआ है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर घ की। ये निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद करिए। तो दोस्तों अनुवाद जो पांच दिया हुआ है ये काफी इजी है, निश्चित रूप से आपने दो का अनुवाद <clears throat> कर लिया होगा, तो ये दो क्वेश्चन आपकी झोले में फ्री फ्री में चले जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ना। जैसे सभी सुखी हों, ये बहुत ज़्यादा आसान है, या भारत हमारा देश है ये भी बहुत आसान है, या वृक्ष से पत्ते गिरते हैं ये भी बहुत आसान है। तो तीन आसान है, आपको दो ही करना था। तो आई होप कि इसमें आपने कोई गलती नहीं की होगी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह हम डिस्कस नहीं करने वाले हैं क्योंकि यहाँ ये वन लाइनर नहीं है, आपको निबंध लिखना था। मैं एक बार अगर टॉपिक का चर्चा करूं तो आसान टॉपिक क्या था आपका, विज्ञान वरदान या अभिशाप, ये काफी बार पूछा हुआ है। प्रदूषण के बारे में तो आप जानते हैं, ये अंतर्राष्ट्रीय क्वेश्चन माना जा सकता है। और क्वेश्चन नंबर पांच ये भी अंतर्राष्ट्रीय माना जा सकता है, जनसंख्या वृद्धि की समस्याएं एवं समाधान। तो ये जो आपके तीन ऑप्शन दिए गए थे, विज्ञान में प्रदूषण और यहाँ पर जनसंख्या, ये तीनों काफी ज्यादा आसान थे। आई होप कि आपने इन चीजों को अच्छे से किया होगा।
क्वेश्चन नंबर बारह का डिस्कशन हम नहीं करेंगे क्योंकि बारह जो है वो क्या है, खंड काव्य है और आपके ज़िले में जितने भी खंड काव्य हैं उसी के आधार आपका आधार पर आपको लिखना था। तो आपने आई होप कि ये सभी चीज़ों को बिल्कुल सही सही किया होगा। तो इस वीडियो में बने रहने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जरूर कमेंट करके ये बताइएगा कि इस वीडियो के माध्यम से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए, इस चीज़ को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिएगा। और आप वीडियो को जो है लाइक करिएगा, शेयर करिएगा ताकि हमारा हौसला बना रहे और हम आप सभी के लिए ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहें। तो वीडियो में फिर से एक बार मैं आप सभी का दिल से धन्यवाद करता हूँ। मिलेंगे फिर से एक नए फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।